यहाँ पर मैंने मटन ले लिया है, फ्रेश मटन है, धो के रख दिया। अब एक एक करके इंग्रेडिएंट ऐड करने जा रही हूँ। तो मैंने आलू को काट लिया है। आलू को मैंने थोड़ा बड़ा साइज रखा है क्योंकि मटन क्योंकि बॉयल होने में ज़्यादा टाइम लगते हैं, इसलिए आलू थोड़ा बड़ा साइज में है। कटा हुआ अनियन है, कटी हुई टमाटर है, ग्रीन चिल्ली और एक तेजपत्ता मैंने ले लिया, उसको दो टुकड़े करके डाल रही हूँ। यहाँ पर मैंने अदरक, गार्लिक और अनियन का पेस्ट है, हल्दी का पाउडर ऐड कर रही हूँ, रेड चिली पाउडर ऐड कर रही हूँ, धनिया पाउडर ऐड कर रही हूँ, जीरा पाउडर ऐड कर रही हूँ, स्वाद अनुसार नमक। अब उसमें ऑयल ऐड कर रही हूँ। उसके बाद अच्छी तरह से मिक्स कर लेती हूँ। तो मैं अपने हाथों से अच्छी तरह से मिक्स कर लेती हूँ। तरह से मिक्स कर लिया। अब टेन मिनट तक उसको ऐसे ही रख देते हैं। कढ़ाई मैंने बैठा दिया गैस पर और थोड़ा बहुत तेल भी डाल चुकी हूँ। तेल गर्म हो चुके हैं। अब उसमें कटा हुआ अनियन डाल रही हूँ। तो ये दालचीनी है वो भी ऐड कर रही हूँ। थोड़ा हल्का सा फ्राई कर लेती हूँ अनियन को। अब उसमें मिक्स किया मटन डाल रही हूँ।
अब इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेती हूँ। अच्छी तरह से मिक्स कर लिया। अब इसे फाइव टू टेन मिनट तक ढक के रख दूंगी और बीच बीच में आके चेक करते रहूंगी कहीं नीचे लग ना जाए। और फ्लेम को मैंने मीडियम कर लिया। फाइव टू टेन मिनट्स हो चुके हैं। अब देख लेती हूँ और मैंने बीच बीच में चेक किया, नीचे नहीं लगा है। अब उसमें थोड़ा मीट मसाला ऐड करने जा रही हूँ और उसे अच्छी तरह से मिक्स मिक्स कर लेती हूँ। दो मिनट तक ऐसे ही रख देंगे। उसके बाद कुकर कुकर में डाल देंगे और पाँच छः से सीटियाँ लगाएंगे बॉयल होने के लिए। कुकर में मैंने आ, मटन ले लिया है। अब उसमें थोड़ा पानी ऐड कर रही हूँ बॉयल होने के लिए। अभी ढक्कन लगा रही हूँ बॉयल होने के लिए। एक बार कुकर को खोल के देख लेती हूँ, सीटी लगा दिया है। तो देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया mutton curry हुआ है और बहुत ही सुंदर। और मटन भी बॉयल हो चुके हैं, आलू भी बॉयल हो चुके हैं। अब उसे सर्व करने के लिए निकाल लेती हूँ।
दोस्तों ये वीडियो एंड तक देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और जो भी न्यू फ्रेंड जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिए न्यू अपडेट पाने के लिए।